पहाडी इलाकों में हो रही बारिश लोगों पर आफ़त बनकर बरस रही है लगातार हो रही बारिश से नदियों का जलस्तर बढ़ता जा रहा है जिसके कारण लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है लोग अपने घरों को खाली करने के लिए मजबूर हो गए हैं क्योंकि बढ़ता जलस्तर लोगों के लिए कभी भी खत्रा लेकर आ सकता है दरसल मनिकन घाटी के मलाना में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट दो के बांध के गेट गाद के कारण बंध हो गए हैं पानी ओवर फ्लो हो गया है बांध के उपर से पानी बहने पर इसके तूटने की आश्रंका को देखते हुए रिहाईशिक शुत्रों में रहने वाले लोगों को अलर्ट जारी कर दिया गया बांध के किनारे को तोड़ कर पानी निकाला जा रहा है तो वहीं लोगों की सुरक्ष्वा को देखते हुए 20 किलोमेटर ख्ष्वेत्र में मकान खाली करा दिये गए हैं NDRF के टी में तैनाद कर दी गई हैं जो लगातार ये कोशिश कर रही है कि कैसे जल्द से जल्द डैम के गेट को खोला जाए और पानी के बढ़ते जलस्तर को रोका जा सके घाटी में रोजाना हो रही बारिश के कारण जलस्तर कम होने की बजाए बढ़ता जा रहा है जिस कारण गेट खोलने में दिक्कत आ रही है लेकिन प्रशासन बाखो भी अपना काम कर रहा है प्रशासन के ओर से एक वीडियो जारी किया गया जिसमें लोगों को अफ़वाओं पर धान देने की अपील की गई हिमाचल प्रदेश में बारिश को देखते हुए यलो अलर्ट जारी कर दिया गया है यानि आने वाले कुछ दिनों तक बारिश होने के आसार है और रहत भरी बात ये कि अभी लोगों को ड्याम से कोई खत्रा नहीं है और सूर्य समाचार भी अपने दर्श्रकों से यही अपील कर रहा है सावधान रहे और परशासन की ओर से जारी गाइडलाइन का पालन करें सूर्य समाचार के लिए कुल्लों से अनिल कांत की रिपोर्ट